तो हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे इस न्यू वीडियो में। दोस्तों काफ़ी दिनों से आपको कोई अपडेट नहीं मिल पा रहा था कुछ कारणों की वजह से, लेकिन आज दोस्तों आपको कंप्लीट अपडेट मिलने वाला है CISF constable fireman के रिगार्डिंग। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी दिनों से बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट आ रहे थे कि सर आपने बताया था कि जो फिजिकल है CISF का ये अगस्त ट्वेंटी के बाद आपके अपडेट्स मिलेंगे यानी Admit Card वगैरह जारी किया जाएगा। तो हाँ दोस्तों, बिल्कुल जो आपका Admit Card है CISF constable का, ये अगस्त के बाद आपको अपडेट देखने को मिलेगा और ये हंड्रेड परसेंट आपको अपडेट देखने को मिलेगा CISF की तरफ से। इसके लिए दोस्तों कुछ स्पेशल नोटिफिकेशन जैसे कि आपके जो सेंटर्स वगैरह है इसकी जो लिस्ट है CISF ने प्रोवाइड करवा दी है कि कहाँ पे आपके जो सेंटर्स पे आपके जो फिजिकल हैं वो फायर के कंडक्ट कराए जाएंगे, फिजिकल के दौरान आपको क्या-क्या लेकर के जाना है और कैसे इसका फिजिकल होंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह के जितने भी वीडियो जो सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूँ इस वैकेंसी के बारे में तो ये आपके वन वन फोर नाइन पोस्ट की यानी ग्यारह सौ उनचास पोस्ट की दोस्तों आपकी जो वैकेंसी थी जारी की गई थी और इसके लिए केवल ओनली मेल कैंडिडेट्स जो थे वो एलिजिबल थे। ये दोस्तों आपकी जो वैकेंसी थी ये टेंथ पास के ऊपर थी, यानी टेंथ अगर आपने क्वालिफाई कर लिया तो दोस्तों आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। इस वैकेंसी के अंतर्गत दोस्तों आपके जो सेंटर्स हैं यानी जो CISF ने सेंटर्स हैं वो बना दिए हैं कि आपके कहाँ कहाँ पे जो फिजिकल है ये कंडक्ट कराया जाएगा, क्योंकि दोस्तों हाल ही में आपके जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का री फिजिकल है ये कंडक्ट हो रहा था, यानी री फिजिकल जो है आपका, अ, CISF constable ministerial का हो रहा था। तो उस दौरान स्टूडेंट्स को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा, जैसे कि आपके 94 सेंटर्स के ऊपर आपके जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल है इसकी फिजिकल हो रही थी। इस दौरान दोस्तों जो भी कैंडिडेट्स जिनका भी पिछला बार, अ, कोविड की वजह से फिजिकल नहीं हो पाया था, यानी उनका जो रिजल्ट था वो प्रिपेयर नहीं हो पाया था, केवल उन्हीं कैंडिडेट का जो है री पीईटी हुआ था, ठीक है। इस दौरान बहुत सारे कैंडिडेट्स के पास कुछ सूटेबल्स डॉक्यूमेंट्स ना होने की वजह से उनको आउट कर दिया गया और वो फिर इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस से बाहर हो गए, ठीक है। तो यानी अगर आप भी जाने वाले हो देने के लिए CISF constable physical का फायर, तो आप दोस्तों जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है उसको मस्ट प्रिपेयर कर लो, क्योंकि आपका रनिंग और पीईटी के बाद आपका जो है डायरेक्ट आपका, अ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आपके डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास नहीं होंगे तो वहाँ से फिर आपको आउट कर दिया जाएगा। तो आप बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से सेंटर्स की लिस्ट जो है, अ, CISF ने जारी की है। तो आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कि यहाँ पे जो दिया गया है डायरेक्ट मेंशन किया गया है कि केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल गृह मंत्रालय, जो कि आपके, अ, CISF है, ये आपके होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, यानी CISF और जो भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हो गए ये सारे फोर्सेस आपके होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत आते हैं और इसके ज़्यादा जितना भी डिसीजन वगैरह होता है ये होम मिनिस्ट्री ही बनाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि आपका जो है ये जारी कर दिया गया है, यानी, अ, जो आपके केंद्रीय, अ, सुरक्षा बल है यानी CISF गृह मंत्रालय की तरफ से आपका डायरेक्टरेट की तरफ से आपका जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जुलाई 2022 में नोटिफिकेशन जारी किया गया है, लेटेस्ट नोटिफिकेशन है और इसके तहत क्या मेंशन किया गया है मैं आपको आगे बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो यहाँ पे कि इसका जो सब्जेक्ट है ये मेन है आपका recruitment of the constable fire 2021 in a CISF।
यानी दोस्तों ये जो आपकी वैकेंसी थी ये साल 2021 की वैकेंसी थी जो कि लास्ट में आई थी आपके नवंबर के मंथ में, तो ये इसी वजह से यहाँ पे साल 2021 लिखा हुआ है। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि kindly refer to this direct letter number, आप लेटर नंबर भी देख सकते हो, यहाँ पे कोई फेक नोटिफिकेशन मैं नहीं दिखा रहा हूँ, आप चाहो तो इस चीज़ को ट्रेस भी कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कि जो आपका लेटर नंबर है वो मेंशन किया गया है, यानी लेटर नंबर है आपका 21 एक 2022 और लेटर नंबर जो है ये 300 ये जारी किया गया है बहुत पहले ही, लेकिन अभी जो ये हाईलाइट किया गया है जुलाई 2022 के अंदर अंदर, ठीक है। इसमें दोस्तों आप देख सकते हो कि मेंशन किया गया है कि पीईटी और पीएसटी, ध्यान से देखना, पीईटी और PST respected of the candidates of a constable fire, ठीक है। जो भी कांस्टेबल फायरमैन के कैंडिडेट्स हैं उनका जो पीईटी हो गया, पीएसटी हो गया, ये आपका जो है बेसिकली अगस्त और सितंबर के मंथ में कंडक्ट कराया जाएगा। मैंने आपको पिछली वीडियोस में भी अपने बताया था, अगर आपने नहीं देखी वीडियो तो उन वीडियो को देख लेना, उसमें मैंने बताया था कि ये आपका 20 अगस्त के बाद दोस्तों जो है आपके अपडेट देखने को मिलेंगे और आपका फिजिकल का जो Admit Card है ये 15 डेज बिफोर आपके एग्जामिनेशन आएगा। यानी आपके Admit Card आने के बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा कि आप फिजिकल के लिए प्रिपेयर करो, इस वजह से अभी से आप फिजिकल के लिए प्रिपेयर करना शुरू कर दो। अगर आपने अगर डॉक्यूमेंट्स नहीं बनाए तो आप डॉक्यूमेंट्स की भी जो आ, लिस्ट है मैं बता दे रहा हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, डॉक्यूमेंट्स भी प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि अगर उस टाइम अगर आपका मान लो कि अगर 20 तारीख से अगर Admit Card पहले ही आ गया तो फिर उस टाइम आपको टाइम नहीं मिल पाएगा आपका डॉक्यूमेंट्स बनाने का और फिजिकल प्रिपेयर करने का। तो आप रनिंग कंटिन्यूसली जारी रखो, क्योंकि 20 अगस्त जो है, 20 अगस्त ये गांठ मार लो कि इस दिन आपका जो Admit Card है इसके अगल बगल हो सकता है, लेकिन ज़्यादा नहीं जाएगा। 20 अगस्त तक आपका Admit Card दोस्तों जो है ये इशू कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद बात कर लेते हैं कि आपके कितने सेंटर्स बनाए गए हैं। तो दोस्तों टोटल आपके जो है 41 सेंटर्स बनाए गए हैं, यानी ऑल ओवर इंडिया में टोटल आपके फोर्टी वन सेंटर्स बनाए गए हैं CISF fireman के, जहाँ पे आपका जो पीईटी है वो कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये सेंटर्स दोस्तों देख सकते हो आपके आपका जो ईस्ट सेक्टर है यानी बिहार झारखंड का यहाँ पे 7 सेंटर बनाए गए हैं, आपका कोलकाता वगैरह में 3 सेंटर हैं। इसी तरह से आपके सारे सेंटर्स जो हैं उसको प्रिपेयर किया गया है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि डॉक्यूमेंट्स के बारे में कि आप डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से प्रिपेयर कर लोगे, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स दोस्तों जो है आपके मस्ट हैं। डॉक्यूमेंट्स के बिना आपको जिस तरह से जो पीईटी आपका हो रहा था, री पीईटी हो रहा था, आपका जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल थे, आपके जो आ, कह सकते हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए, इनमें से बहुत सारे कैंडिडेट्स को आउट कर दिया गया, ठीक है। तो आप डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से प्रिपेयर कर लोगे। सबसे पहले दोस्तों आपका जो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए इसमें आपका मस्ट है आधार कार्ड, ठीक है। आपका जो है आधार कार्ड आपके पास मस्ट होना चाहिए। आधार कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो आप फिर आउट हो जाओगे। दूसरे नंबर पे आपका डॉक्यूमेंट में बात करूँ तो पैन कार्ड, पैन कार्ड अगर आपके पास है, अगर नहीं है तो आप जल्दी से बनवा लो, अगर नहीं बना है तो, अगर बना है तो ठीक है। तीसरे नंबर पे है आपका ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास है, ठीक है। ये दोस्तों बेसिकली डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये आपके प्रूफ के लिए हैं कि आप वही कैंडिडेट हो या फिर आप फेक कैंडिडेट तो नहीं हो, एक आपके वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। ड्राइविंग लाइसेंस हो गया या फिर आपके पास जो एक तरह से कहें तो आईडी कार्ड वगैरह हो गया, अगर आप एक सर्विस मैन हो या फिर जो भी हो तो आपके पास ये बेसिक डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। और या फिर आपका वोटर कार्ड जो हो गया ये भी आप अपने साथ कैरी कर लोगे। इसके बाद दोस्तों बात करें डॉक्यूमेंट का तो आपका जो है चौथे नंबर पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट मस्ट है। डोमिसाइल यानी कि आपका निवास प्रमाण पत्र, ठीक है, निवास प्रमाण पत्र, और इसमें भी कैंडिडेट्स को समस्या आती है कि हम निवास कहाँ से बनवाएं। तो दोस्तों आप जो निवास है कहीं से भी बनवा सकते हो, आप स्टेट यानी राज्य सरकार का से, सेंट्रल गवर्नमेंट से या फिर आप ब्लॉक लेवल पे। इसमें कोई एलिजिबिलिटी नहीं मांगी गई है कि आप कहाँ से बनवाओगे, आप कहीं से बनवा सकते हो। पाँचवें नंबर पे दोस्तों आपका कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट और या फिर आपका जो रिजर्वेशन सर्टिफिकेट हम कहें, इसको आपको बनवाना है। यह भी आप किसी भी अथॉरिटी से बनवा सकते हो, चाहे आप एस डी एम लेवल पे बनवाओ, ब्लॉक लेवल पे बनवाओ या फिर कहीं से बनवाओ। इसमें दोस्तों आपके जो है S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस जो कैंडिडेट्स हैं, इनको ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करवाना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों छठे नंबर पे मैं बात करूँ तो आपके फोटोग्राफ्स लेंगे, दो फोटोग्राफ्स जो हैं आपको चाहिए जो कि लेटेस्ट हों। अगर आपने फॉर्म फिलअप करते समय अगर जमा किया था उन फोटोग्राफ्स को, तो अगर आपके पास है तो आप उसको ले लोगे, अगर नहीं है तो नए फोटोग्राफ्स आप ले लोगे, ठीक है। सातवें नंबर पे दोस्तों इन डॉक्यूमेंट्स के अलावे आपको डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपके टेंथ, ट्वेल्थ, जहाँ तक आप आपके पास एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं, अगर ग्रेजुएशन तक है तो आप उसको भी ले लोगे, क्योंकि कुछ एडवांटेज मिलेगा। अगर आप ज़्यादा ज़्यादा पढ़े लिखे होगे, ज़्यादा क्वालिफिकेशन होगा तो ज़्यादा प्रेफरेंस है आपको मिलने का, ठीक है। अगर आपके पास कहीं आपने सी I S F, अगर सी I S F छोड़ो, अगर आपने कहीं भी फायर का ट्रेनिंग वगैरह कुछ लिया है तो आप उसका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है आप इसको अपने साथ कैरी कर लोगे, उसका भी कुछ बेनिफिट्स आपको मिलेगा, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। इसके बाद दोस्तों अगर नौवें नंबर पर अगर आप एक्स सर्विस मैन हो, अगर आपने कहीं सर्विस कर रखा है जैसे कि Indian air force, Indian navy और इंडियन आर्मी में, तो आपका जो डिस्चार्ज बुक है आप उसको अपने साथ कैरी कर लोगे, डिस्चार्ज बुक है, ठीक है, इसको आप कैरी कर लोगे। तो एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको प्रिपेयर करने हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपने सी I S F का फॉर्म फिलअप किया है, अगर आपने इंडियन नेवी, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स से अप्लाई किया है, मीन्स कि आपने सर्विस कर रखा है, तो आप अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट ले लोगे। इसी के साथ दोस्तों आपका जो है अगर आपने पहले से कहीं फायर की ट्रेनिंग कर रखी है तो आप अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपने साथ ले लोगे। इसके बाद दोस्तों आपका जो टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट है आप इसको कैरी कर लोगे अलॉन्ग विथ Admit Card. इसके बाद दोस्तों आपके टू फोटोग्राफ्स जो कि आपके रिसेंट होने चाहिए, जो कि नए फोटोग्राफ्स होने चाहिए। इसी के साथ दोस्तों आपके जो है नेक्स्ट है आपका, इसी के साथ दोस्तों आपका जो S C, S T, O B C और या फिर ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है जो कि आपका रिजर्वेशन सर्टिफिकेट है, आप इसको अपने साथ कैरी करोगे। फिर चौथे नंबर पे आपका डोमिसाइल यानी निवास प्रमाण पत्र, चाहे आपका सेंटर से बना हो, स्टेट से बना हो या फिर ब्लॉक लेवल पे बना हो, चलेगा। इसके बाद आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आईडी कार्ड जैसे कि वोटर कार्ड वगैरह हो गया, वेरिफिकेशन के लिए आपका पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए और आपका आधार कार्ड होना चाहिए। तो दोस्तों बेसिकली यही डॉक्यूमेंट्स है जो कि आपको लेकर के जाने हैं जब आप फिजिकल देने जाओगे C I S F constable fireman के। तो, तो दोस्तों बेसिकली यही अपडेट्स हैं आपके अभी रिसेंट में निकल करके आ रहे हैं और आपके Admit Card के रिगार्डिंग अभी कोई अपडेट जारी नहीं किया गया है, लेकिन आप अगस्त ट्वेंटी तक वेट करो, आपका अगस्त ट्वेंटी तक आपका Admit Card जो है ये जारी कर दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू दिस नोटिफिकेशन. ये कोई मैं फेक नोटिफिकेशन नहीं देख रहा हूँ, आप इस नोटिफिकेशन को देख सकते हो जो जारी किया गया है, आप इस चीज़ को जाकर के चेक कर लो, ठीक है। तो आई होप दोस्तों की सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी और इस तरह के जितने भी वीडियो जो इस तरह से बनने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको जो भी अपडेट्स हो सबसे पहले देखने को मिले। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।